हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। काफी दिनों बाद आ, एक हम लोग सीरीज लेके आ रहे हैं जिसमें हम लोग मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के वो टॉपिक पढ़ेंगे जो आपकी आने वाली एग्जाम, चाहे वो vanrakshak हो या आने वाली मध्य प्रदेश कांस्टेबल हो, एसआई हो, जितने भी एग्जाम आने वाली हैं मध्य प्रदेश की, उन एग्जामों को टारगेट करके हम लोग मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान और अदर जो स्टैटिक जीके है या हमारा हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी का जो पोर्शन है जो बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न आने को बनते हैं, वो हम लोग देखेंगे और कोशिश करेंगे कि इस सीरीज को हम लोग कंटिन्यू करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो लेक्चर है, हम लोग मध्य प्रदेश में जितने भी स्टेडियम है जहां से प्रश्न बनते हैं स्पोर्ट्स से रिगार्डिंग, यहाँ पर एक टॉपिक है उसको लेते हैं। इस सीरीज को हमने नाम दिया बुलेटिन। तो मध्य प्रदेश के बुलेटिन हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं और वो सभी के सभी जो टॉपिक हैं जो बहुत अति महत्वपूर्ण है उनको हम लोग पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश के स्टेडियम की, ठीक है, मध्य प्रदेश के स्टेडियम की। तो यहाँ पे देखिएगा एक चीज आपको नजर आ रही है, इंदौर। ये देखिए मध्य प्रदेश में यहाँ पर इंदौर जिला है और इंदौर जिला में जो जो स्टेडियम है उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग अंतरराष्ट्रीय लेवल का एक स्टेडियम है जहां पर हम लोग क्रिकेट खेलते हैं, उसकी बात कर लेते हैं। दोस्तों पहले इस स्टेडियम का नाम ऊषा राजे स्टेडियम था, पर आज वर्तमान में इसे होलकर स्टेडियम कहा जाता है। तो होलकर स्टेडियम कहां पर है? इंदौर में है। यहाँ पर क्रिकेट खेला जाता है। इसको उन्नीस सौ नब्बे में बनाया गया था। तीस हजार लोग इसमें एक साथ दर्शक बैठ के क्रिकेट देख सकते हैं, ठीक है। और race course road Indore Madhya Pradesh में देखने को मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है कि वीरेंद्र सहवाग ने दो सौ रन भैया यहीं पे पूरे करे थे, ठीक है। वीरेंद्र सहवाग ने भारत में दो सौ रन पूरे यहीं से किए थे, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछा जाता है, होलकर स्टेडियम में दो सौ रन दोहरी शतक इसने बनाई थी, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें नेहरू स्टेडियम, ये नेहरू स्टेडियम बहुत खास है, ये भी इंदौर में है। इंदौर का आ, बहुत बढ़िया स्टेडियम है, बहुत बड़ा है, पर आज वर्तमान में यहाँ पर कोई भी मैच नहीं होते क्योंकि यहाँ की जो पिच है ना जहाँ पर खेला जाता है वो थोड़ी सी क्या है खराब है, क्योंकि जब पहला मैच हुआ था तो बहुत बाउंस करा था और कई लोग जितने भी खिलाड़ी थे वो चोटिल हो गए थे, उस कारण वजह से बैन कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर कोई मैच नहीं होता है। तो देखिए क्रिकेट के लिए है, फुटबॉल और खो खो भी खेल सकते हैं। उन्नीस सौ चौंसठ में ये होलकर स्टेडियम से पहले बना था। पच्चीस हजार दर्शक हैं यहाँ पर। दो हज़ार एक में सचिन तेंदुलकर ने भारत में दस हजार रन पूरे किए थे और इंटरनेशनल क्रिकेट पर इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर क्या होती, बॉल जो है बाउंस करती है और हिट करती है डायरेक्ट, तो बहुत सारे चोटिल हो गए थे, तो इसलिए इसको बैन कर दिया गया है, ठीक है। तो नेहरू स्टेडियम भी कहां पर है? नेहरू स्टेडियम इंदौर में है। यहाँ पे क्रिकेट के अलावा खो खो, फुटबॉल भी खेला जाता है, ठीक है। तो क्या याद रखना है? होलकर स्टेडियम याद रखना है। वीरेंद्र सहवाग ने, वीरेंद्र सहवाग ने यहाँ पर दो सौ रन बनाए और सचिन तेंदुलकर ने यहाँ पर दस हजार रन बनाए, कहां पर? नेहरू स्टेडियम में। फिर बात करें अभय खेल प्रसार स्टेडियम। अभय खेल प्रसार स्टेडियम एक इंडोर स्टेडियम है। ये दोनों आउटडोर स्टेडियम थे। इंडोर मतलब यहाँ पर अंदर खो खो वगैरह, टेबल टेनिस वगैरह ये सब चीजें खेली जाती हैं।
यहाँ पे देखिए इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई, सबसे बड़ा, ठीक है, दर्शक की क्षमता कितनी है, दस हजार, मतलब इंडोर स्टेडियम है, पूरा सबसे बड़ा मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा स्टेडियम जहां पर दस हजार लोग एक साथ बैठ के खेलें। और नवरात्रि में यहाँ पर गरबे भी होते हैं, अगर आप इंदौर से होंगे तो आपको पता होगा यहाँ पर गरबे गरबे खेले जाते हैं उषा राज्य, ठीक है। मैं बहुत गया हूँ यहाँ पर गरबे देखने, ठीक है, इंदौर में है ये इंडोर स्टेडियम है। और 2012 में अभय प्रसाल को ही भारत में, ये बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, ITTF hot sport training centre और दक्षिण एशियाई क्षेत्रों में एकमात्र केंद्र के रूप में चुना गया। भारत में ध्यान रखिएगा 2012 में इसे अभय प्रसाल को भारत में ITTF international table tennis federation hot sport training centre और दक्षिण एशियाई क्षेत्रों में एकमात्र केंद्र के रूप में से चुना गया है। तो तीनों स्टेडियम कहां पर है? इंदौर में, मध्य प्रदेश की मिनी मुंबई में है तीनों स्टेडियम। चलिए अगले पे चलते हैं हम लोग। अब बात करेंगे दोस्तों इंदौर में इंदौर खेल स्टेडियम भी है। यहाँ पर नेहरू तरण पुरस्कार के गेम खेले जाते हैं, जहां पर नेहरू तरण पुरस्कार दिया जाता है। स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह चौहान तरण जो पुरस्कार थे, पुष्कर थे, सॉरी पुरस्कार मैंने बोल दिया, पुष्कर, सॉरी सॉरी, तो नेहरू तरण पुष्कर की याद में इसे बनाया गया है। स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह चौहान तरण जो है पुष्कर के याद में इसे बनाया गया है। इंदौर में खेल स्टेडियम जो है, छोटे छोटे यहाँ पर क्या होते हैं, टूर्नामेंट टाइप के होते रहते हैं, छोटा सा है। इंदौर की खेल संस्थाएं की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पर देखिए पारसी क्रिकेट क्लब है जिसको 1890 में बनाया गया था। ये मध्य प्रदेश का सबसे पुराना क्या है, सबसे पुराना क्रिकेट क्लब है जिसे 1890 में बनाया गया था। होलकर क्रिकेट एसोसिएशन 1941 में बना और स्विंग एवं डाइंग पुल का निर्माण प्रस्तावित है, ये भी बनने वाला है। तो क्या देखोगे, इंदौर में आपको होलकर स्टेडियम देखने को मिलेगा, इंदौर में ही आपको नेहरू स्टेडियम देखने को मिलेगा, इंदौर में अभय प्रसाद आपको देखने को मिलेगा। इंदौर में खेल स्टेडियम भी है जहां पे छोटे मोटे खेल होते रहते हैं और ये नेहरू तरण पुष्कर के द्वारा खिलाड़ी हैं उनके लिए बनाया गया है, उनको उनके लिए बनाया गया है, ये याद रखिएगा आप, ठीक है। इंदौर में ये, और इंदौर में खेल संस्थाओं में देखिए पारसी क्लब, ये भैया मध्य प्रदेश का सबसे पुराना क्रिकेट क्लब है पारसी क्लब, इसे याद रखिएगा, ये 1890 में बना। होलकर स्टेडियम एसोसिएशन 1941 में बना और स्विंग एवं डाइविंग पूल का निर्माण प्रस्तावित है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले पे चलेंगे हम लोग। अब बात करेंगे दोस्तों ग्वालियर की। ग्वालियर, तो ग्वालियर में है रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम, बहुत इंपॉर्टेंट है रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम। ये रूप सिंह कौन है? मेजर ध्यानचंद के भाई हैं, ये मेजर ध्यानचंद के भाई हैं रूप सिंह, उन्हीं के नाम पर एक क्रिकेट स्टेडियम का नाम रखा गया रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम। एकमात्र ऐसा है जहां पर रात में भी लाइट लगाई गई, जिसमें हम लोग रात में भी मैच खेल सकते हैं। देखिए इसकी स्थापना 1978 में हुई थी। पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार दर्शक एक साथ बैठ के देख सकते हैं। एमपी का बिगेस्ट, सबसे बड़ा, दर्शकों की क्षमता में अगर सबसे बड़ा स्टेडियम देखें तो रूप सिंह स्टेडियम है, ठीक है, पैंतालीस हजार। होलकर में कितने बैठते हैं? तीस हजार। इंडोर की बात करें तो अभय प्रसाद जहां पे दस हजार लोग बैठ के देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए उन्नीस सौ छियानवे में सर्वप्रथम मध्य प्रदेश में दूधिया रोशनी सुविधा की गई, मतलब नाइट मैच हो सकते हैं यहाँ पर उन्नीस सौ छियानवे से, ठीक है। सर्वप्रथम सचिन तेंदुलकर ने सर्वप्रथम एक दिवसीय मैच में दो सौ रन बनाए। अगर पूछा जाए वीरेंद्र सहवाग ने तो क्या बात करोगे? वीरेंद्र सहवाग ने होलकर स्टेडियम इंदौर। अगर पूछा जाए सचिन तेंदुलकर ने अपने 200 रन कहां बनाए तो बताइएगा रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम ग्वालियर में। कप्तान रूप सिंह स्टेडियम एक पवेलियन का नाम सचिन तेंदुलकर के नाम पे भी रखा। भाई 200 रन बनाए तो एक पवेलियन जो होता है ना, जहां पर छक्का मारते तो जहां पे बैठते दर्शक बैठते हैं, उस पवेलियन का नाम क्या रखा गया है? आ, क्रिकेटर वहां पे बैठते हैं उसका नाम रखा गया सचिन तेंदुलकर। इस स्टेडियम का नाम महान भारतीय खिलाड़ी रूप सिंह के ऊपर रखा गया, जो स्वयं कप्तान ध्यानचंद के छोटे भाई है। कप्तान ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद जो है वो हॉकी खेलते हैं और उन्हीं के नाम पर हमारा जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है उसका नाम भी मेजर ध्यानचंद पुरस्कार रख दिया गया, जो खेलों में सबसे बड़ा पुरस्कार है। ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे हम लोग, जानेंगे ग्वालियर में एक महिला हॉकी एकेडमी भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा कि महिला हॉकी एकेडमी कहां पर, ग्वालियर में है। 2006 में बनी थी, मध्य प्रदेश की पहली महिला हॉकी एकेडमी है। ठीक है, मध्य प्रदेश की पहली महिला हॉकी एकेडमी कौन सी है? महिला हॉकी एकेडमी ग्वालियर। यहाँ पर हॉस्टल की सुविधा भी उपलब्ध है। इंटरनेशनल मापदंड वाले खेल मतलब है, मतलब अंतरराष्ट्रीय लेवल का जो हॉकी होता है सब सिखाया जाता है, कोच वगैरह सब सामान वामान सब अवेलेबल यहाँ पे मिलेगा। फिर एक बैडमिंटन एकेडमी भी है, बैडमिंटन एकेडमी 2010 में खुली यहाँ पर। यहाँ पर भी हॉस्टल और इंटरनेशनल मापदंड मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के सब चीजें आपको देखने को मिलेंगी यहाँ पर। ठीक है, तो एक तो महिला हॉकी एकेडमी मिलेगी, दूसरा बैडमिंटन एकेडमी भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। कहां पर? ग्वालियर। आगे बढ़ेंगे, अब चलते रीवा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है यार रीवा, क्योंकि अधिकतर आप ग्वालियर इंदौर के बारे में सुनते हो, भोपाल के सुन लेते हो, पर रीवा में जो स्टेडियम उसका नाम ही है रीवा खेल स्टेडियम, और इसे रणमत सिंह क्रिकेट स्टेडियम भी कहा जाता है। ठीक है, रणमत सिंह, रणमत सिंह क्रिकेट स्टेडियम कहा जाता है, और ये राजकीय स्टेडियम है, राजकीय स्टेडियम ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। रीवा खेल स्टेडियम को रणमत सिंह क्रिकेट स्टेडियम भी कहा जाता है और एक राजकीय स्टेडियम है, मतलब राजकीय खेल, छोटे मोटे जो खेल प्रतियोगिताएं इसमें होती रहती है। आगे चलेंगे जबलपुर। तो देखिए जबलपुर में कौन कौन से स्टेडियम है। जबलपुर के प्रमुख स्टेडियम है अशोक पटेल स्टेडियम, बहुत इंपॉर्टेंट है। अशोक पटेल स्टेडियम कहां पर है? जबलपुर में है। पंडित रविशंकर शुक्ल स्टेडियम, पंडित रविशंकर शुक्ल हमारे प्रधान, हमारे सीएम थे, पहले सीएम थे पंडित रविशंकर शुक्ल, उन्हीं के नाम पर यहां पर एक स्टेडियम रखा गया है। रानी ताल क्रिकेट स्टेडियम बहुत इंपॉर्टेंट है, रानी ताल क्रिकेट स्टेडियम। फिर कौन सा है? शिवाजी वेलुडूम, शिवाजी वेलुडूम साइकिलिंग होती है यहाँ पर, ठीक है, साइकिलिंग जो करते हैं, साइकिलिंग रेसिंग वगैरह, उसका है स्टेडियम शिवाजी वेलू वेलुडूम। तो वेलुडूम याद रखिएगा, शिवाजी वेलुडूम साइकिलिंग होती है कहां पर? जबलपुर में है। रानी ताल क्रिकेट स्टेडियम कहां पर है? अशोक पटेल कहां पर है? और पंडित रविशंकर शुक्ल कहां पर है? जबलपुर में। एक साथ मैंने लिख दिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद जबलपुर की खेल संस्थाओं की बात करें तो मध्य प्रदेश में बैडमिंटन एसोसिएशन कहां पर है? बैडमिंटन एकेडमी कहां पे थी? बैडमिंटन एकेडमी कहां पे थी? ग्वालियर में। पर मध्य प्रदेश बैडमिंटन एसोसिएशन जो है वो जबलपुर में है।
मध्य प्रदेश हॉकी एसोसिएशन कहां पर है? ये भी जबलपुर में है। मध्य प्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन कहां पर है? ये भी। तो एसोसिएशन की बात करेंगे तीनों की, बैडमिंटन, हॉकी और टेबल टेनिस की कहां पर मिलेंगी भैया आपको? जबलपुर में। और तीरंदाजी एकेडमी, तीरंदाजी एकेडमी जो है 2013 में बनी है, कहां पर? जबलपुर में, याद रखिएगा तीरंदाजी एकेडमी। और बाकी बैडमिंटन, हॉकी और टेबल टेनिस एसोसिएशन कहां पे है? जबलपुर में, ठीक है। अशोक पटेल स्टेडियम, पंडित जवाहरलाल रविशंकर शुक्ल स्टेडियम, रानीताल क्रिकेट स्टेडियम और शिवाजी वेलुडम साइकिलिंग कहां पे की जाती है? ये जबल जबलपुर में की जाती है। चलिए अब बात करेंगे धार में, ठीक है, धार की बात करेंगे। धार में कुशाभाऊ ठाकरे राष्ट्रीय क्रिकेट खेल संस्थान यहां पर है। कुशाभाऊ ठाकरे राष्ट्रीय खेल संस्थान कहां पर है? ये पूछा गया क्वेश्चन, ये आपकी एग्जाम में पूछा जा सकता है। कुशाभाऊ ठाकरे राष्ट्रीय खेल संस्थान कहां पर है? धार में है। राजा देवी सिंह दही दरबार, राजा देवी सिंह दही दरबार बैडमिंटन हॉल, ये भी पूछा जा सकता है। राजा देवी राजा देवी सिंह दही दरबार बैडमिंटन हॉल कहां पर है? धार में। तो दो है, कुशाभाऊ ठाकरे और राजा देवी सिंह दही दरबार बैडमिंटन हॉल। इसके बाद देखिए गुना की बात करें, गुना में कौन सा स्टेडियम है? संजय स्टेडियम। 80 परसेंट यहाँ पे हॉकी खेली जाती, बाकी सब क्रिकेट, बास्केटबॉल, फुटबॉल, एथलीट्स का प्रशिक्षण भी केंद्र चलता रहता है। संजय स्टेडियम में 80 परसेंट जो है वो हॉकी खेली जाती है, ध्यान रखिएगा, बाकी सब भी इसमें खेल खेलते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा संजय स्टेडियम कहां पर है मध्य प्रदेश में? संजय स्टेडियम कहां पर है? गुना में। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब शिवपुरी की बात करेंगे दोस्तों, शिवपुरी में क्रिकेट अकेडमी है, क्रिकेट अकेडमी है 2016 में से बनाई गई थी। शिवपुरी में कौन सी है? Cricket academy. स्विंग एकेडमी की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है, 2008 में बनाई गई थी होशंगाबाद में। होशंगाबाद बोले तो नर्मदापुरम में, नर्मदापुरम में कौन सी बन गई है? स्विंग एकेडमी 2008, स्विंग एकेडमी 2008। अब बात करेंगे भोपाल, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, झीलों की नगरी की बात करेंगे। भोपाल में ऐशबाग बहुत पूछा जाता है। अगर आपको ऐस करना है स्टेडियम, ऐसा स्टेडियम जिसमें एस होता हो, बहुत बढ़िया तरीके से आप एस कर सकते हो, तो वो हमारी राजधानी में मिलेगा, जो कहां पर है? भोपाल, ठीक है। तो एस ऐशबाग स्टेडियम जो है 2009 में बना था, 15,000 दर्शक इसमें देख सकते हैं। स्ट्रॉ स्ट्रॉ टर्फ सुविधाएं, स्ट्रॉ टर्फ सुविधाएं, सभी प्रकार की सुविधाएं यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। इसके बाद देखिए तात्या टोपे स्टेडियम बहुत इंपॉर्टेंट है। तात्या टोपे स्टेडियम उन्नीस सौ बासठ में बना था, 15,000 दर्शक देख सकते हैं, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट है, ऐशबाग स्टेडियम और दूसरा कौन सा है? तात्या टोपे स्टेडियम, ठीक है। कहां पर है ये? भोपाल में। अब इसके बाद देखिएगा बाबा अली, बाबे अली स्टेडियम भोपाल में है। मेजर ध्यानचंद, मेजर रूप सिंह कहां पर है? ग्वालियर में, पर मेजर ध्यानचंद जो है वो कहां पर है? भोपाल में है। अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भोपाल में है। साई क्षेत्रीय स्टेडियम गोरेगांव भोपाल में मिलेगा आपको। प्रकाश तरण पुष्कर, प्रकाश तरण पुष्कर जो स्टेडियम है वो कहां पे मिलेगा आपको? भोपाल में मिलेगा। तो एक बार और देखेंगे, ऐशबाग स्टेडियम कहां पर है? भोपाल में है, ठीक है। तात्या टोपे स्टेडियम कहां पर है? भोपाल में है, उन्नीस सौ बासठ में बना था, ये 2009 में बना। बाबा बाबे अली stadium Bhopal, major Dhyanchand stadium Bhopal, अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भोपाल, साई क्षेत्रीय स्टेडियम गोरेगांव भोपाल में है और प्रकाश तरण पुष्कर कहां पर है? ये भी भोपाल में है। I think आप लोग याद रखोगे। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। अच्छा, ये ऐसे स्टेडियम है, बहुत सारे स्पोर्ट्स होते हैं, ऐसा नहीं है पर्टिकुलर क्रिकेट हो, ये जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, एथलीट्स एक्टिविटीज, सब कुछ इसमें होती है, ठीक है। इसके बाद देखिए और भोपाल में अगर हम लोग देखें शूटिंग एकेडमी। अब देखिए शूटिंग एकेडमी भोपाल में है, पर तीरंदाजी एकेडमी जबलपुर में है, 2007 में बनी भाई। मार्शल आर्ट एकेडमी भोपाल में है 2007, घुड़सवारी एकेडमी 2007 भोपाल, एथलीट्स एकेडमी 2016 भोपाल, पुरुष हॉकी एकेडमी 2007, वाटर स्पोर्ट 2007। अब देखिए पुरुष हॉकी एकेडमी कहां पर है? भोपाल में है, जबकि महिला हॉकी एकेडमी कहां पर है? ग्वालियर में, ये याद रखिएगा। तो शूटिंग एकेडमी, शूटिंग करना है तो कहां जाओगे भाई? भोपाल। तो याद रखो भोपाल जा रहे हैं, वहां पे बंदूक से शूटिंग करना आपको सिखाया जा रहा है। मार्शल आर्ट, मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग दी जा रही है। घोड़सवारी, घोड़े की सवारी आपको भोपाल में कराई जा रही है। एथलीट्स, जितने भी आपको एथलीट्स बनना है, किसी भी ऊंची कूद, लंबी कूद, तो एथलीट एकेडमी कहां पे? भोपाल में है। पुरुष, जितने भी पुरुष देख रहे हैं, अगर हॉकी एकेडमी में जाना है तो कहां जाओगे? भोपाल। और वाटर स्पोर्ट्स जो भी है, वाटर से रिगार्डिंग जितने भी स्पोर्ट होंगे वो कहां पर होंगे? भोपाल। 2007 में बनाया गया था, मैक्सिमम 2007 में बने, पर एक बना है आपका पुरुष हॉकी एकेडमी 2007, पर एथलीट्स एकेडमी जो बनी थी 2016 में बनी थी, ठीक है, याद रहोगे। चलिए अब देखेंगे, चलिए बहुत इंपॉर्टेंट हम लोगों ने देख लिया, एक बार रिवीजन करेंगे शुरू से, शुरू से एक बार क्विक रिवीजन करेंगे, फिर हम लोग कहां से हम लोगों ने शुरू करा था, कहां से हम लोगों ने शुरू करा था। देखिए सबसे पहले हमने होलकर स्टेडियम की बात करी। होलकर स्टेडियम इंदौर में है, क्रिकेट स्टेडियम है, 1990 में बना, तीस हजार लोग एक साथ देख सकते हैं। रेस कोर्स रोड इंदौर मिलेगा। वीरेंद्र सहवाग ने 200 रन बनाए, ठीक है। नेहरू स्टेडियम क्रिकेट का है, फुटबॉल खो खो भी है, उन्नीस सौ चौसठ में बना, पच्चीस हजार एक साथ लोग देख सकते हैं। सचिन ने 2001 में 10,000 रन यहीं पे पूरे करे थे। इंटरनेशनल क्रिकेट पर प्रतिबंध लग गया है। अभय प्रसाद एक इंडोर स्टेडियम है, उन्नीस सौ चौरानवे में बना, दस हजार बैठ सकते हैं दर्शक, सबसे बड़ा है मध्य प्रदेश का। 2012 में अभय प्रसाद को ITTF hot sport training centre के रूप में दक्षिण एशियाई क्षेत्र में एकमात्र केंद्र के रूप में चुना गया है। चलिए ये तीन हम लोगों ने देखे थे। इसके बाद देखिए हमने देखा इंदौर खेल स्टेडियम में नेहरू तरण पुष्कर स्टेडियम, लक्ष्मण सिंह चौहान तरण पुष्कर स्टेडियम कहां पर है? इंदौर में ही है। पारसी क्रिकेट क्लब अठारह सौ नब्बे में बना, मध्य प्रदेश का पहला क्रिकेट क्लब है। होलकर क्रिकेट एसोसिएशन कहां पर है? होलकर क्रिकेट एसोसिएशन 1941 से काम कर रही है, कहां पर? इंदौर में। स्विंग एवं डाइंग पुल, स्विंग एवं डाइंग पुल का निर्माण जो है प्रस्तावित है, यहाँ पे बनने वाला है इंदौर में, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने देखा, देखिए जल्दी से फटाफट, ग्वालियर में रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम यही है सबसे बड़ा, मध्य प्रदेश का बिगेस्ट रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम है, पैंतालीस हजार लोग एक साथ देख सकते हैं। नाइट मैच यहाँ होते हैं उन्नीस सौ छियानवे से, दूधिया रोशनी सुविधा की गई है। सचिन तेंदुलकर ने सर्वप्रथम एक दिवसीय मैच में 200 रन बनाए और कप्तान रूप सिंह स्टेडियम में एक पवेलियन का नाम भी सचिन तेंदुलकर के नाम पे रखा गया और इस स्टेडियम का जो नाम है महान मेजर ध्यानचंद के भाई के नाम पे है। ग्वालियर में और देखिएगा महिला हॉकी एकेडमी 2006 में बनी।
मध्य प्रदेश की पहली महिला एकेडमी है ये। बैडमिंटन एकेडमी 2010 में बनी, सब सुविधाएं उपलब्ध हैं यहाँ पर। रीवा में देखिए रणमत सिंह क्रिकेट स्टेडियम राजकीय स्टेडियम है। जबलपुर में देखिए Ashok Patel stadium, Pandit Ravishankar Shukla stadium, Ranital cricket stadium, Shivaji Velodrome, ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, वेलुडुम, शिवाजी वेलुडुम स्टेडियम जो साइकिलिंग के लिए है। फिर धार में देखिए कुशाभाऊ ठाकरे और राजा देवी सिंह दही दरबार बैडमिंटन। गुना में देखिए संजय स्टेडियम हॉकी, 80% हॉकी खेली जाती है यहाँ पर। फिर शिवपुरी में देखिए क्रिकेट एकेडमी 2016, होशंगाबाद में देखिए स्विंग एकेडमी, ऐशबाग भोपाल में ऐशबाग स्टेडियम 2009, ठीक है, तात्या टोपे स्टेडियम उन्नीस सौ बासठ, Babe Ali stadium, major Dhyanchand stadium, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, साई क्षेत्रीय स्टेडियम और प्रकाश तरण पुष्कर। भोपाल में देखिए shooting academy, martial art academy, घुड़सवारी, एथलीट एकेडमी, पुरुष हॉकी एकेडमी और वाटर स्पोर्ट। ठीक है, मुझे उम्मीद है मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को ये स्टेडियम वाला पार्ट बहुत अच्छा लगा होगा। बुलेटिन, बुलेटिन का मतलब है बुलेट की स्पीड में हम लोगों ने बहुत अच्छा टॉपिक, बड़ा टॉपिक, जल्दी कम समय में इसको समाप्त करने की कोशिश करी। मुझे उम्मीद है अगर यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आपसे जरूर बनेगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.